हेलो फ्रेंड्स, अगर इस सर्दियों में आप भी डार्क हॉट चॉकलेट पीना चाहते हैं और इस तरह की आप रेसिपी जानना चाहते हैं तो आप भी इस पूरे वीडियो को देखें, आपको ये आसान सी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी।
Dark hot chocolate बनाने के लिए कढ़ाई को गर्म करके उसमें डाल देंगे डेढ़ गिलास दूध, नॉर्मल गिलास से, ये नॉर्मल दूध है, और इसे गुनगुना होने तक पहले गर्म करेंगे और फिर उसमें से चार चम्मच दूध हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमारा दूध गर्म हो रहा है, भाप निकलने लगी है और चार चम्मच दूध हम एक कटोरी में पहले निकाल लेते हैं। गैस का फ्लेम हाई रखते हैं, दूध में उबाल आने देते हैं और इसमें तीन टीस्पून शुगर हम डाल रहे हैं। डार्क हॉट चॉकलेट बना रहे हैं तो अगर बच्चों को पीना है तो ये ज़्यादा मीठा नहीं रहेगा तो नहीं पियेंगे। और यहाँ पर मैंने Cornflour लिया है और एक टेबल स्पून मैंने Cornflour के साथ दो टेबल स्पून Cocoa Powder डाला है दूध में और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। जब तक ये दूध उबल रहा है मैं यहाँ पर Cornflour और Cocoa Powder को अच्छे से मिक्स कर लूँगी चम्मच से। अगर दूध कम लगेगा तो एक चम्मच दूध इसमें हम और डाल देंगे मिक्स करने के लिए। दूध में उबाल आने वाला है। यहाँ पर मैं एक इंच दालचीनी दूध के साथ डाल दूँगी। अगर आप चाहें तो यहाँ पर दालचीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। वन फोर्थ चम्मच यूज कीजिएगा अगर पाउडर यूज करेंगे तो। और वन फोर्थ कप यहाँ पर मैंने Dark Chocolate लिया है और इसे दूध के साथ डाल करके मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। देखिए दूध हमारा उबल रहा है और चॉकलेट मेल्ट होने लगी है। एक बार चम्मच से इस चॉकलेट को हम मिला देंगे। हमारी चॉकलेट मेल्ट हो रही है दूध में। ये हम डार्क हॉट चॉकलेट बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पर मैंने Dark Chocolate का यूज किया है। यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, दालचीनी का टुकड़ा भी इसी में है, जिससे अच्छे से फ्लेवर इसमें आ जाए। दूध के साथ दालचीनी और चॉकलेट दोनों पक रहा है। और अब मैं दालचीनी को निकाल दूंगी, दालचीनी स्टिक को, और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे।
और ये Cornflour और Cocoa Powder का जो घोल तैयार किए थे उसे हम डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। जल्दी जल्दी मिक्स करेंगे, नहीं तो नीचे Cornflour जमने लगेगा। Cornflour गाढ़ा होता है, जैसे हीट पाएगा Cornflour गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। हमारा हॉट चॉकलेट बन के तैयार हो चुका है। हॉट चॉकलेट एकदम गाढ़ा हो गया है। आप देखिए, ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बहुत टेस्टी तैयार हुआ है। और अब हम इसे गर्मा गर्म कप में सर्व करेंगे। ये हम कप में हॉट चॉकलेट सर्व कर लिए हैं और ऊपर से Garnishing के लिए यहाँ पर हम थोड़ा सा Cocoa Powder डालेंगे। लाइट Cocoa Powder है, आप चाहें तो यहाँ दालचीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं और थोड़ा सा Choco chips यहाँ पर यूज किए हैं। ये हमारा डार्क हॉट चॉकलेट बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना यम्मी लग रहा है देखने में। बच्चे बड़े सभी को ये डार्क हॉट चॉकलेट बहुत पसंद आता है। ये डार्क हॉट चॉकलेट हमारा बन के तैयार है गर्मा गर्म। इस ठंड में इस तरह का एकदम easy recipe dark hot chocolate की बनाकर आप घर में इंजॉय कीजिए। ये ठंड में डार्क हॉट चॉकलेट बॉडी को बहुत फिट रखता है और ये बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। इस तरह की डार्क हॉट चॉकलेट की रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो आप फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। ये डार्क हॉट चॉकलेट हमारा बनके तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अपडेट रहने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।